आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हम इस क्वेश्चन में बोला है कि vector equation find out करो, ठीक है, एक लाइन का, ठीक है, जो पास करता है फोर थ्री -1 से और पैरेलल है इस लाइन के। ये जो लाइन का इक्वेशन है इसके पैरेलल है। तो देखो अपन जानते हैं अगर किसी भी लाइन का अपन स्टैंडर्ड इक्वेशन लिखें तो वो क्या होता है, r equal to A plus lambda times B type का, ठीक है, जहाँ पे वेयर, वेयर हमारा जो ए है, ये जो लाइन है वो लाइन हमारा किससे पास कर रहा है, where line passing through, line passing through, passing through, तो कौन से पॉइंट से पास कर रहा है, वो पास कर रहा है वेक्टर ए से, ठीक है, and, and parallel to, parallel to vector B, ठीक है। तो ये जो अपन इक्वेशन लिखे हैं उसमें से अपन जानते हैं कि जो लाइन है वो वेक्टर ए से पास कर रहा है, ठीक है, वेक्टर ए के पोजीशन वेक्टर से पास कर रहा है एक तरह से, और ये हमारा किसके पैरेलल है, वेक्टर बी के पैरेलल है। और यहाँ पे वेक्टर बी होता क्या है, डायरेक्शन रेशियो होता है, ठीक है। तो वेक्टर बी हमारा क्या होता है, डायरेक्शन रेशियो, ओके। तो अपन देखते हैं यहाँ पे, अगर मेरे को एक इक्वेशन लिखना है एक लाइन का जो इससे पास कर रहा है, ठीक है, तो इससे पास कर रहा है तो अपन क्या लिखेंगे, देखो इसको वेक्टर फॉर्म में लिखो ए के जगह पे, तो क्या हो जाएगा, four I cap plus three J cap minus K cap, okay. अब क्या बोला है कि पैरेलल है इस लाइन के, तो इस लाइन के अगर पैरेलल है तो उसका डायरेक्शन रेशियो क्या है इस लाइन का, इस लाइन का डायरेक्शन रेशियो ये है, ठीक है, तो प्लस lambda टाइम्स ये हमारा डायरेक्शन रेशियो होता है, तो इस लाइन का डायरेक्शन रेशियो यही हो जाएगा क्योंकि इसके पैरेलल है, ठीक है, तो ये हो जाएगा three I cap minus J cap plus four times K cap, okay. तो ये हमारा जो रिक्वायर्ड लाइन है उसका इक्वेशन आ गया, हमसे यही पूछा था कि उसका इक्वेशन लिखो रिक्वायर्ड लाइन का, तो ये हमारा आंसर है, ओके, thanks.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।